Hello friends, मैं हूं संगीता और Home Baker channel में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग बनाने जा रहे हैं गाजर मटर विंटर स्पेशल। ये सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है और इस समय तो मार्केट में गाजर और मटर की भरमार है, तो एक बार तो इस रेसिपी को बनाना बनता ही है। इस रेसिपी को मैंने बहुत ही आसान मेथड के साथ ही और बहुत ही कम सामान के साथ बनाया है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं। gajar matar ki sabji बनाने के लिए फ्रेश लाल गाजर लीजिए और आजकल सीजन का समय है मटर का, तो आप ताज़ी मटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो गाजर को हमने धो के छील लिया और इसे अब हम राउंड शेप में कट कर रहे हैं। आप चाहे तो इसे स्क्वायर पीस में भी कट कर सकते हैं, कैसे भी आप पीसेस कर लीजिए गाजर के, इससे सब्जी पे कोई स्वाद पे असर नहीं आता है। तो यहाँ हम राउंड शेप में कट कर रहे हैं। गाजर आप फ्रेश लीजिए जिससे कि सब्जी का टेस्ट बिल्कुल अच्छा बना रहे। और इस सब्जी को आप लंच या डिनर में बनाइए या लंच बॉक्स में बना के दीजिए, सभी में बेहद टेस्टी लगती है। ये गाजर को हमने कट कर लिया, इसे हम अभी एक साइड रख देंगे। आज दोस्तों मैं बिल्कुल पुराने मेथड में, जैसे हम लोग सिलबट्टे पे मसाले पीस के बनाते थे, सिलबट्टा तो नहीं है लेकिन हम मेथड वही अप्लाई कर रहे हैं, बस मिक्सी में अपने मसालों को लेंगे। तो एक इंच का अदरक का टुकड़ा, चार पांच लहसुन की कली, एक प्याज मध्यम आकार की और एक हरी मिर्च, इन सभी चीज़ों को हम मिक्सी में डाल के पीसेंगे, इसका फाइन पेस्ट बनाएंगे। अगर आप लहसुन और प्याज नहीं खाते, स्किप कर दीजिए, उसके बिना भी सब्जी बेहद टेस्टी बनती है। तो ये लीजिए, इसका हमें पेस्ट बनाना है। पेस्ट बनके तैयार हो गया लहसुन और प्याज का। अब दूसरे जार में हम इसमें टमाटर डालेंगे। तो टमाटर का पेस्ट बनाने के लिए मैंने दो बड़े और एक छोटा टमाटर लिया है। अगर आप टमाटर नहीं डालना चाहें तो उसकी जगह अमचूर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ टमाटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब एक कढ़ाई को हम गरम करेंगे और उसमें सरसों का तेल दो बड़े चम्मच डाल दीजिए। सर्दियों की सब्जी में सरसों का तेल बेहद टेस्ट देता है, तो यहाँ मैंने सरसों के तेल का इस्तेमाल किया। इसमें एक चम्मच जीरा, थोड़ी सी हींग डाल देंगे। जीरे के चटकने पे जो हमने लहसुन और प्याज का पेस्ट बनाया था उसे डालेंगे।
पहले हम लोग सिलबट्टे पे सब मसालों के साथ ये मस, प्याज लहसुन को पीस के बनाते थे। आजकल थोड़ा सिलबट्टे का चलन कम है, तो हम मिक्सी में क्यों ना उसी रीत को अपनाते हुए बस मिक्सी में पीस लें। और अब हमें इसे लगातार चलाते हुए भूनना है प्याज और लहसुन को। इसके ड्राई होने पर हम इसमें टमाटर की प्यूरी ऐड करेंगे। ये पाँच से सात मिनट में इस भुन जाता है। इससे क्या होगा कि जो लहसुन और प्याज की जो कच्चापन है वो हट जाएगा और मसाला हमारा अच्छा भुन के तैयार हो जाएगा। तो लीजिए, हमें पाँच से सात मिनट इसको भूनते हुए हो गए मसाले को। और अब इसमें हम थोड़ी सी हल्दी डाल के अपनी टमाटर की प्यूरी को ऐड करेंगे। मीडियम आंच पे आप करिए, बस थोड़ा सा लगातार चला दीजिएगा, नहीं तो ये नीचे से जलने का टाइम हो जाता है इसमें। थोड़ी सी हल्दी डालिए और टमाटर प्यूरी डाल दीजिए। अब इसमें आप स्वाद के अनुसार नमक, धनिया पाउडर डेढ़ से दो चम्मच, और इसमें दोस्तों मैं तीखी लाल मिर्च की जगह देगी मिर्च का इस्तेमाल कर रही हूँ, और थोड़ा सा गरम मसाला। बहुत ज़्यादा मसाले हम इसमें नहीं डालेंगे क्योंकि सब्जी में एक मिठास चाहिए गाजर मटर की। अगर हम तीखे मसाले इसमें डालेंगे तो वो स्वाद दब जाएगा सब्जी का और मसालों का स्वाद तेज हो जाएगा। तो मैंने यहाँ कम मसाले डाले हैं। और ये देखिए थोड़ा सा हम किचन में किंग मसाला डाल रहे हैं। ये ऑप्शनल है, कभी गेस्ट आते हैं या डिनर पार्टी पे आप बनाते हो तो उस समय इसको यूज़ कर सकते हैं, बाकी रेगुलर में ज़रूरत नहीं है इसकी। इससे स्वाद थोड़ा सा अच्छा आता है, तो मैंने आपको इसलिए डाल के दिखाया। और अब दोस्तों इसको हमें और अच्छे से भूनना है। इस मसाले को हमें जब तक भूनना है जब तक कि कढ़ाई के किनारे ना छोड़ दे और इसमें से तेल ना निकलने लगे। हल्का हल्का तेल जब निकलने लगेगा तब हम इसमें आगे का प्रोसेस करेंगे। तो जब तक कि हमें इसको भूनना है अच्छे तक। अगर प्याज लहसुन नहीं खाते हैं तो आप खाली टमाटर यूज़ करिए, हरी मिर्च, और उनको भून लीजिए अच्छे से। अब ये देखिए मसाला भुन चुका, तेल इसमें से हल्का निकलने लगा था। अब इसमें हम डालेंगे अपने मटर के दाने। ये मैंने तकरीबन डेढ़ बाउल मटर लिए है और कटी हुई गाजर ये ढाई सौ ग्राम के लगभग थी।
इसे डाल के एक बार अच्छे से मिक्स कर लीजिए। सभी चीज़ें आपस में मिल जानी चाहिए, मसाले, प्याज, मटर, सभी चीज़ें एक साथ मिल जाएंगी अच्छे से। आप इस प्रकार से बना के देखिए रेसिपी, यकीन मानिए आपके घर में सभी को बेहद पसंद आएगी। और गाजर तो वैसे भी Healthy sabji है, इसे तो ज़रूर से खाना चाहिए। अब ये देखिए हमने एक मिनट इसे और चलाया अच्छे से, सभी चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं। तो हमने जो लहसुन और प्याज और टमाटर जब जिस जार में पीसे थे उसमें थोड़ा सा पानी डाल के आप उसे हिला के उस पानी को इसमें डाल दीजिए। तो इस तरह से हमारा लहसुन प्याज का पेस्ट जो लगा होगा मिक्सी में वो भी काम आ जाएगा। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना, थोड़ा ही पानी डालना है। और इसे कवर करके अब हम धीमी आंच पे रख देंगे। बहुत अच्छा कलर सब्जी का आ रहा है, देखने में बहुत ही शानदार लग रही है। बस अब इस समय थोड़ा सा आप पानी डालने के बाद इसे ढक देंगे और इसे हमें दोस्तों गाजर के सॉफ्ट होने तक पकाना है। ओवर कुक गाजर को बिल्कुल नहीं करना है। और बीच बीच में आप इसे चलाते रहिए। पानी कम लगे तो एक दो चम्मच पानी और ऐड कर सकते हैं। पानी ऐड करने का रीज़न यही है कि जिससे कि सब्ज़ी हमारे नीचे से लगे नहीं और गाजर थोड़ा देर से पकती है तो वो भी अच्छे से पक जाएगी। दस से बारह मिनट में ये सब्ज़ी बनके तैयार हो जाती है। एक बार इसे फिर हमने ढक दिया तकरीबन पाँच से सात मिनट के लिए। और पाँच से सात मिनट बाद इसको हम फिर से चेक करेंगे तो देखिए अब पानी भी इसमें हल्का हल्का सूख चुका है और गाजर मटर भी हमारी काफ़ी हद तक कुक हो गई हैं। तो बस हमने यहाँ गाजर को सॉफ्ट होने तक पकाया और मटर ऑलरेडी सॉफ्ट हो जाते हैं जल्दी। अब इस समय इसमें कटी बारीक धनिया डाल दीजिए और इसे हम गैस से नीचे उतार लेंगे।
इसमें दोस्तों आप मसाले अपने टेस्ट के अनुसार ज़्यादा कम कर सकते हैं, लेकिन यकीन मानिए कम मसालों में अगर इस सब्ज़ी को बनाओगे आप तो सब्ज़ी की जो मिठास है वो बरकरार रहेगी और सब्ज़ी भी बेहद टेस्टी बनेगी। तो लीजिए हमारी गाजर मटर बनके तैयार है। हमारी आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइए। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए और मिलते हैं।